Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, जेईई मेन की एग्जाम डेट तो फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में अनाउंस हो चुकी है और इसके फरवरी एग्जाम के लिए application form भी स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें सेशन वन की एग्जाम तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस फरवरी को होगी। सेशन टू की पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह मार्च, सेशन थ्री की सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस अप्रैल और सेशन फोर की एग्जाम चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस मई को ये एग्जाम डेट रहेगी। अभी हमारे दिमाग में यही क्वेश्चन आ रहा है कि नीट 21 की एग्जाम डेट क्या रहेगी और इसके application form कब तक स्टार्ट होंगे। तो दोस्तों, नीट 21 की एग्जाम डेट की चर्चा करने से पहले हम ये जान लें कि बोर्ड एग्जाम कब तक होंगी। तो डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंक ने 22 दिसंबर 2020 को जो लाइव सेशन लिया था उसके अंदर बोर्ड एग्जाम जनवरी और फरवरी में नहीं होगी ये कहा है। मतलब यह है कि ये जब जनवरी और फरवरी में नहीं होंगी तो ये मार्च और अप्रैल में होने की संभावना है। जब बोर्ड एग्जाम मार्च और अप्रैल में हो सकती हैं तो नीट 21 की एग्जाम 2 मई 21 को होने की पूरी पूरी संभावना है और इसके application form जनवरी लास्ट वीक तक स्टार्ट होने की संभावना है। दोस्तों, मेरे इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि आप अगर नीट 21 की तैयारी कर रहे हैं तो प्रिपरेशन आपको 2 मई के अकॉर्डिंग ही करनी होगी। आप स्टडी प्लान इसी प्रकार से बनाएं कि आप 2 मई को एग्जाम दे सकें। कुछ बच्चे अभी भी यही सोचकर स्टडी स्टार्ट नहीं कर रहे हैं कि एग्जाम पोस्टपोन हो जाएगी, तो इस चक्कर में न रहें। आप अपना नुकसान ही करवाएंगे अगर आप इस चक्कर में रहेंगे कि एग्जाम पोस्टपोन होगी, मई में नहीं हो सकती, जून जुलाई में होगी, तो आप इससे नुकसान उठा सकते हैं। अगर आपने अभी तक स्टडी स्टार्ट नहीं की है तो आज से ही, बल्कि अभी से स्टार्ट कर दें। अगर 2021 में आपको सिलेक्शन लेना है, अच्छी कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। मेहनत के सिवाय आपके पास कोई दूसरा शॉर्टकट नहीं है। किस्मत भी उन्हीं का साथ देती है जो मेहनत करते हैं। मैं आपका ज़्यादा समय न लेते हुए यही बताना चाहता हूं कि आप आज से ही, बल्कि अभी से स्टडी स्टार्ट करें। टाइम टेबल बनाकर कम से कम डेली 10 से 12 आवर्स की स्टडी करें। मैं आपको, अ, मैं आपसे वादा करता हूं कि आप डेली 10 से 12 आवर्स की कंटिन्यू स्टडी करेंगे तो 21 में आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। बस आपके अंदर एक जज्बा होना चाहिए कि मुझे नीट 21 में क्रैक करके, नीट 21 क्रैक करके अच्छी मेडिकल कॉलेज में एडमिशन लेना है, अच्छा डॉक्टर बनना है, तो आप अवश्य ही सफल होंगे। वीडियो के अंत में मैं इसी आशा के साथ में ये वीडियो यहीं एंड करता हूं कि आप डेली 10 से 12 आवर्स की स्टडी करके एक अच्छे डॉक्टर बनेंगे। नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में मैं आपसे फिर मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।